हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड 2023 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं। गाइस आज हम 27 मई 2023 का एनालिसिस कवर करेंगे। और गाइस आज जो है फ़र्स्ट शिफ्ट एग्जाम नहीं हुई है, तो आप इसको एज अ फ़र्स्ट शिफ्ट बोल सकते हैं या सेकंड शिफ्ट बोल सकते हैं, जो भी आपको लग, अच्छा लगे वो आप बोल सकते हैं, क्योंकि फ़र्स्ट शिफ्ट आज नहीं हुई है। इस वीडियो में हम फ़र्स्ट शिफ्ट या सेकंड शिफ्ट जो भी आप कहें इसके क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं। क्लियर है? तो सारे क्वेश्चंस पूरे के पूरे क्वेश्चंस हमें मिल चुके हैं, जो कि यहाँ पर पूरी डिटेल में हम कवर करेंगे। और इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम को एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको। ये थ्री स्टेप अगर आप फॉलो करते हैं आसानी से तो आपको बड़ी आसानी से पीडीएफ मिल जाएगी। क्लियर है? और ये हमारी जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की स्पेशल Test series है, बिल्कुल नए पैटर्न की Test series है। अगर आपने इनरोल नहीं किया है कर लीजिएगा, बेस्ट टाइम है, बेस्ट ऑफर है। और इसके माध्यम से आप जो एग्जाम पैटर्न में क्वेश्चंस बन रहे हैं सेम उसी तरह के क्वेश्चंस यहाँ पर मिलेंगे, तो उनकी आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। क्लियर है? फिर भी कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। गाइज यहाँ पर हम पांचों सब्जेक्ट के क्वेश्चंस कवर करेंगे पूरी डिटेल के साथ में, सभी क्वेश्चंस हमें मिल चुके हैं। और आज जो हमें क्वेश्चंस भेजे हैं ये प्रवीण जी मुरैना ने, जो कि 68 स्कोर किया है जिन्होंने, तो प्रवीण जी मुरैना, सिमरन पटेल जी जो कि भोपाल से हैं, इन्होंने 71 स्कोर किया है। और अनुभव जी जो कि सागर से हैं, इन्होंने 66 स्कोर किया है। तो इन तीनों ने हमें काफ़ी अच्छे क्वेश्चन आज सेंड किए हैं और लगभग लगभग सारे क्वेश्चंस इन्होंने बता दिए हैं। तो आप सभी इन्हें thanks जरूर से बोलेगा कमेंट बॉक्स में, काफी ज्यादा हेल्प इनकी वजह से आपकी हो पा रही है। क्लियर है गाइज? अगर आपका भी एग्जाम है आने वाले दिनों में या कल या नेक्स्ट शिफ्ट में, जब भी आपका एग्जाम हो, जब आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर सेंड करें व्हाट्सएप पर, या आप नंबर नोट डाउन करके रख लीजिएगा, सेव करके रख लीजिएगा अपने मोबाइल में। जैसे ही आपका पेपर हो गाइस तुरंत से आप हमें क्वेश्चन सेंड कर सकते हैं, ताकि आगे आने वाले दिनों में और अच्छा और सटीक एनालिसिस आपको हम प्रोवाइड कर पाएं। क्लियर है? तो थोड़ा सा सीरियस लीजिएगा इस क्वेश्चन, इस मैटर को, और आप क्वेश्चन एटलीस्ट एक भी क्वेश्चन अगर आपको याद है तो आप एक भी क्वेश्चन सेंड कर रहे हैं हमें, ताकि हमें जितने भी क्वेश्चन है वो एज इट इज पता चल पाए। क्लियर है? आइए स्टार्ट करते हैं और बिना टाइम वेस्ट किए हम जीके करंट अफेयर से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद साइंस, मैथ्स, हिंदी, इंग्लिश की ओर आगे बढ़ेंगे। इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे, ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। आइए स्टार्ट करते हैं गाइस हमारे पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश के कौन से जिले की सीमा उत्तर प्रदेश राज्य से मिलती है? तो मध्य प्रदेश के वैसे तो चौदह जिले हैं जिनकी सीमा उत्तर प्रदेश के साथ में साझा होती है। तो इसमें आपको ऑप्शन दे रखा था इनमें रीवा, तो रीवा आपका करेक्ट आंसर रहेगा, रीवा ऑप्शन में आपका था। क्लियर है? तो मध्य प्रदेश के जो चौदह जिले हैं इनकी सीमा उत्तर प्रदेश के साथ साझा कर होती है या लगती है। इनमें कौन कौन से जिले हैं चौदह जिलों में? तो मुरैना, भिंड, दतिया, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, सागर, अशोकनगर, शिवपुरी, ये उत्तर प्रदेश के साथ में अपनी सीमा साझा करते हैं। और मध्य प्रदेश की जो सीमाएं हैं ये पांच राज्यों की सीमाओं से मिलती है, ये तो आप सभी को बताइए। उत्तर में उत्तर प्रदेश हो गया, पूर्व में छत्तीसगढ़, पश्चिम में गुजरात, उत्तर पश्चिम में राजस्थान और दक्षिण में महाराष्ट्र से लगती है। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश सबसे बड़ी राज्य सीमा साझा करते हैं। और भिंड जो है मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है। यहाँ पर मैं मैपिंग थोड़ी सी करवा दूं आपको, थोड़ी सी मैपिंग करवा दूं। देखिए गाइस, उत्तर प्रदेश के साथ में जो सीमा साझा होती है ये मुरैना की, भिंड की, दतिया हो गया, निवाड़ी हो गया, टीकमगढ़, और आपका छतरपुर हो गया, इसके अलावा पन्ना हो गया, सतना, रीवा, सीधी और सिंगरौली, ये जिले हो गए। इसके बाद में आपका एक आता है शिवपुरी, अशोकनगर और सागर। तो ये जो चौदह जिले हैं, इन जिलों की सीमा लगती है उत्तर प्रदेश से। यहाँ से लेकर पूरी यहाँ तक की सीमा जो लगती है ये पूरी यूपी के साथ में साझा होती है। तो उत्तर में उत्तर प्रदेश हो गया आपका, पूर्व में छत्तीसगढ़ हो गया, दक्षिण में महाराष्ट्र हो गया, पश्चिम में आपका गुजरात हो गया और गाइस आपका जो राजस्थान आता है ये उत्तर पश्चिम में आपका आता है। क्लियर है? तो ये पांचों राज्यों से सीमा साझा होती है, तो पांचों हमने आपको बता दिए हैं। इसके अलावा भिंड जो है ये मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है, ये आप नोट डाउन करके रखिएगा। और मध्य प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला पूछे जाए तो सिंगरौली आपका करेक्ट आंसर रहेगा, दक्षिण में बुरहानपुर रहेगा और इधर आपका रहेगा अलीराजपुर पश्चिम में। क्लियर है? तो इन एक एक पॉइंट को आप याद रखते चलिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, पातालकोट में कौन सी जनजाति सबसे अधिक पाई जाती है? तो पातालकोट में भारिया जो जनजाति है ये सबसे अधिक पाई जाती है। पातालकोट में 90 प्रतिशत आबादी भारिया जनजाति की है और शेष 10 प्रतिशत जो जनजाति है ये दूसरी आती है। क्लियर है? तो पातालकोट मध्य प्रदेश राज्य का जो छिंदवाड़ा जिला है इसके तामिया विकासखंड के अंतर्गत आता है। घाटी है ये पातालकोट घाटी के नाम से इसको जाना जाता है। और इस घाटी जो है शीर्ष से अवलोकन करने पर यह जो घाटी है घोड़े की नाल की आकृति की दिखाई देती है या प्रतीत होती है। तो इसकी जो आकृति है पातालकोट घाटी की, ये घोड़े की नाल की तरह आकृति है इसकी। बेसिकली घोड़े की नाल की आकृति की यह घाटी पहाड़ियों से घिरी हुई है। घाटी के अंदर स्थित गांवों तक पहुंचने के लिए कई रास्ते बने हुए हैं। और दूधी नदी पातालकोट घाटी से होकर बहती है। दूधी नदी पातालकोट के निवासियों के लिए पानी का एकमात्र स्रोत है। तो क्वेश्चन बन सकता है कि पातालकोट के निवासियों के लिए पानी का एकमात्र स्रोत कौन सी नदी है? तो दूधी नदी करेक्ट आंसर रहेगा। घाटी जो है ये कई सदियों से भारिया और गोंड जनजातियों द्वारा आबाद है। तो बेसिकली भारिया और गोंड जनजाति यहाँ पर पाई जाती है और करीबन सबसे ज्यादा जो जनजाति पाई जाती है नब्बे परसेंट के समथिंग ये भारिया जनजाति है, बाकी दस परसेंट में और सभी आते हैं। भारिया यहाँ पाँच सौ से अधिक वर्षों से रह रहे हैं और पातालकोट घाटी में चट्टान अधिकतर जो चट्टाने हैं ये आर्कियन युग की देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, संविधान का अनुच्छेद 323 किससे संबंधित है? तो संविधान का अनुच्छेद 323 जो संबंधित है ये लोक सेवा आयोगों के प्रतिवेदन से संबंधित है, आप याद रखिएगा। इसके अलावा गाइस यहाँ पर काफी सारे लोगों के हमें मैसेजेस आ रहे हैं व्हाट्सएप पर या कॉलिंग के थ्रू वो कॉल भी कर रहे हैं, तो आप सभी से हम कहना चाहेंगे कि आप कॉल करने से बचेगा और व्हाट्सएप पर मैसेज करें तो कर सकते हैं, अदरवाइज आप देखिए आप सभी लोगों का ज़्यादा सिमिलर जो क्वेश्चन रहता है ये यही रहता है कि हम आगे जो जेल प्रहरी की एग्जाम जो चल रही है वनरक्षक की, इसके लिए हमारा पेपर आगे आने वाले दिनों में तो क्या क्या पढ़े, कहाँ से पढ़े। गाइस सीधा सा हम यही बात आपसे कहना चाहेंगे, इस वीडियो को जो एनालिसिस हम करवा रहे हैं सभी वीडियोस को आप अच्छे से देखें और उनका एक सार निकल कर आएगा। हम जो चीज़ें आपको बताएंगे, जैसे कि बाकी सब्जेक्ट में हम आपको टॉपिक बता देते हैं कौन कौन से टॉपिक आ रहे हैं, तो उन टॉपिक को आप अच्छे से कर लीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पर जीके वाला जो पोर्शन है इसमें जैसे आर्टिकल से लगातार क्वेश्चन आ रहे हैं पहले दिन से ही, तो आर्टिकल आप अच्छे से कर ले, नेशनल करंट अफेयर आप अच्छे से कर ले। इसके अलावा जो जो टॉपिक हम आपको बताते चलते हैं वो टॉपिक आप अच्छे से कर लीजिएगा, वहीं से क्वेश्चन बनेंगे, बाकी और कोई भी नहीं बता सकता है कि कहाँ से क्वेश्चन आपके आएंगे। और ये एनालिसिस हम जो दे रहे हैं ये आप जरूर से देखा करें।
एक एक एनालिसिस आपके सबसे ज़्यादा जरूरी होता है क्योंकि सीधे सीधे क्वेश्चंस ये डिटेल में से ही आपके आते हैं। आज भी तीन से चार क्वेश्चंस डिटेल से निकल कर आ रहे हैं, आगे आके आपको बताएंगे कि कौन कौन से क्वेश्चंस आए हैं। तो लोक सेवा आयोगों के प्रतिवेदन से संबंधित है आर्टिकल 323, क्लियर है। अगला क्वेश्चन है हमारा भारतीय स-, देखिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 323 लोक सेवा आयोगों की रिपोर्ट प्रदान करता है, है ना। और संघ लोक सेवा आयोग यहाँ का, का यह कर्तव्य होगा कि वहां राष्ट्रपति को आयोग द्वारा किए गए कार्य के बारे में प्रतिवर्ष प्रतिवेदन दे और राष्ट्रपति ऐसा प्रतिवेदन प्राप्त होने पर उन मामलों के संबंध में यदि कोई हो जिनमें आयोग की सलाह स्वीकार नहीं की गई हो, ऐसी अस्वीकृति के कारण को स्पष्ट करने वाले ज्ञापन सहित उस प्रतिवेदन की प्रति संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखवाएंगे। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की पहली महिला मुख्य अर्थशास्त्री कौन है? सही जवाब रहेगा गीति, गीता गोपीनाथ, इनका नाम है गीता गोपीनाथ। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की पहली महिला मुख्य अर्थशास्त्री है ये गीता गोपीनाथ ने 2019 से 2022, है ना, 2019 से 2022 के बीच में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में इन्होंने काम किया है। और गीता गोपीनाथ जो है फिलहाल आईएमएफ के उप प्रबंध निदेशक के रूप में कार्य कर रही है, तो कार्यरत है अभी, और यह जिम्मेदारी इन्हें जनवरी 2022 में दी गई है। भारतीय अमेरिकी गीता गोपीनाथ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की पहली उप प्रबंध निदेशक है, है ना, और पहली ही मुख्य अर्थशास्त्री है ये आईएमएफ की। तो याद रखिएगा यहाँ से क्वेश्चन बनता है, पहला जो वर्ड आपको यूज होता है। और वहां संगठन में शीर्ष भूमिका निभाने वाली पहली भारतीय है। उप प्रबंध निदेशक आईएमएफ में प्रबंध निदेशक, निदेशक के बाद में दूसरा शीर्ष पद होता है। गीता गोपीनाथ जो है ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की पहली महिला मुख्य अर्थशास्त्री है। और इसके अलावा इनका जो जन्म हुआ है 1971 में कोलकाता में हुआ है। भारत के, जो भारत के राष्ट्रपति हैं इनके द्वारा 2019 में प्रवासी भारतीय सम्मान से भी इनको सम्मानित किया गया। और वर्तमान प्रबंध निदेशक एमडी जो है आईएमएफ की ये है बल्गेरियाई अर्थशास्त्री है क्रिस्टीना जॉर्जिवा, तो इनके बारे में भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व बैंक के नए एमडी सीईओ कौन बने हैं? सही जवाब रहेगा अजय बंगा। ये अभी हाल ही में बनाए गए हैं। देखिए भारतीय मूल के अजय बंगा को आधिकारिक तौर पर विश्व बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है और विश्व बैंक के 25 सदस्य कार्यकारी बोर्ड ने अजय बंगा को 5 साल की अवधि के लिए चुना है, जो पहले मास्टर कार्ड के सीईओ के रूप में कार्य कर चुके हैं। तो अजय बंगा जो है ये मास्टर कार्ड के सीईओ भी रह चुके हैं, इनको विश्व बैंक के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। तो विश्व बैंक के बोर्ड ने संगठन के विकास प्रक्रिया पर श्री अजय बंगा के साथ काम करने की उत्सुकता व्यक्त की है और इस पद पर, इस पद के लिए अजय बंगा का नामांकन अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने फरवरी में किया था। क्लियर है। तो अजय बंगा को डेविस मालपास के पदभार संभालने के लिए एकमात्र उम्मीदवार के रूप में चुना गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा गाइस, अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो ये भाग तीन को कहा जाता है। मौलिक अधिकारों वाले भाग तीन को भारत में मैग्ना कार्टा के रूप में वर्णित किया गया है। और ये आर्टिकल देखें हम इसके तो अनुच्छेद 12 से 35 तक ये मौलिक अधिकार देखने को मिलते हैं, तो इनको ही भारत के मैग्ना कार्टा के रूप में जाना जाता है। मैग्ना कार्टा इंग्लैंड के राजा जॉन द्वारा जारी अधिकारों का विशेष अधिकार है और यह नागरिकों के मौलिक अधिकारों पर पहला लिखित दस्तावेज है।
अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो भारत रत्न आपका करेक्ट आंसर रहेगा। भारत रत्न देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और यह मानव प्रयास के किसी भी क्षेत्र में असाधारण सेवा सर्वोच्च क्रम के प्रदर्शन की मान्यता में प्रदान बेसिकली किया जाता है। भारत रत्न के लिए सिफारिश से प्रधानमंत्री द्वारा भारत के राष्ट्रपति से की जाती है और ये जो भारत रत्न इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ चौवन में। भारत रत्न के पहले प्राप्तकर्ता की बात करें तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी, सी राजगोपालचारी और सी वी रमन, ये तीनों भारत के पहले भारत रत्न प्राप्तकर्ता थे। क्लियर है? भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले विदेशी कौन थे? तो खान अब्दुल गफ्फार खान थे। इनका नाम आप याद रखिएगा, जिन्हें सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता था। इसके अलावा कुछ और भी स्पेशल अवार्ड्स है भारत के, जो कि टॉप लेवल के हैं। पहला हो गया सबसे सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न, उसके बाद में पद्म विभूषण, इस तरह से ये तीन अवार्ड और है, पद्मश्री, पद्म विभूषण और पद्म भूषण। तो पद्मश्री जो है ये किसी क्षेत्र में विशिष्ट सेवा के लिए बेसिकली दिया जाता है, किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट सेवा के लिए पद्म विभूषण दिया जाता है, असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किया जाता है। पद्म भूषण उच्च क्रम की विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में कला कालिदास पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? अब गाइस यहाँ पर एग्जैक्ट आपको दे रखा होगा कि किस क्षेत्र में बेसिकली कौन सा कालिदास सम्मान भी तीन चार तरीके से दिया जाता है, अलग अलग इसमें रंगकर्म के लिए अलग दिया जाता है, चित्रकला और नृत्य के लिए अलग दिया जाता है। तो इस तरह से कालिदास सम्मान दिया जाता है। तो उसमें आपसे स्पेसिफिक एक पूछा होगा कि कौन से की बात यहाँ पर की गई है, बाकी हमने पूरे बता दिए, जो भी पूछा होगा आपका कवर हो गया है। क्लियर है? बुद्धादित्य मुखर्जी को सितार वादन के लिए दिया है, डॉक्टर पुरु दादिच को कथक नृत्य कलाकार है ये, इनको दिया गया है। वासुदेव कामत चित्रकला के लिए दिया गया, रंगकर्मी और प्रसिद्ध अभिनेता राजीव वर्मा को ये दिया गया है। तो इनको दिया गया है, ये आप देखिएगा, इनमें से ही आपको ऑप्शंस मिले थे। और इस समारोह में पद्म भूषण बुद्धादित्य मुखर्जी को है ना सितार वादन के लिए, तो इनको बेसिकली ये दिया गया है। और राज्य शासन के प्रतिष्ठित अलंकरण राष्ट्रीय कालिदास सम्मान से विभूषित इन सभी को किया गया है। पहली बार ये सम्मान, चारों सम्मान जो है कालिदास समारोह में दिए गए हैं, पहली बार दिए गए कालिदास समारोह में ये अवार्ड। चार नवंबर 2022 को राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने देव प्रबोधिनी एकादशी पर सात दिवसीय अखिल भारतीय कालिदास समारोह 2022 का शुभारंभ किया। और ये जो शुभारंभ समारोह है चार नवंबर 2022 से 10 नवंबर 2022 तक आयोजित किया गया। भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने उन्नीस सौ अट्ठावन में पहली बार इस समारोह का उद्घाटन किया था। अगला क्वेश्चन है, बीवी का मकबरा किसके नाम पर बनवाया गया था? तो बीवी का मकबरा बनवाया गया था दिलरास बानो बेगम के नाम पर, याद रखिएगा। बीवी का मकबरा की पहचान देश के दूसरे ताजमहल के रूप में होती है। और गाइज यह मकबरा महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित है। इसे 1660 में, देखिए यहाँ पर बनवाने के बारे में थोड़ा सा यहाँ पर कंफ्यूजन है, हमने काफ़ी सारे फैक्ट कवर किए हैं इसके बारे में, फिर भी जो कंफ्यूजन था वो बरकरार रहा है, इसमें कुछ भी सॉल्यूशन देखने को नहीं मिल पाया है। इसे 1660 में मुगल बादशाह औरंगजेब ने अपनी पहली और मुख्य पत्नी दिलरस बानो बेगम की याद में बनवाया था। वहीं नेक्स्ट फैक्ट कहता है कि इसे आजम शाह द्वारा उनकी मां की याद में सोलह सौ साठ इकसठ में बनवाया गया था। ये दोनों पॉइंट ये टॉप लेवल के हैं। यहाँ पर हमने विकिपीडिया पर भी काफ़ी ज़्यादा देखा है तो उसमें भी आपका कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है। और ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर हम बात करें तो उन पर भी हमने काफ़ी सारी रिसर्च की है, उसके बाद में भी यहाँ पर कंफ्यूजन दूर नहीं हो पाया है। तो आप देख लीजिएगा, कुछ बताते हैं कि जो जो वैज्ञानिक ये हैं, है ना, इतिहासकार हैं, उनके अनुसार यहाँ पर आजम खान, आजम शाह है और इतिहास के आधार पर औरंगजेब है। तो आप देख लीजिएगा जो भी आपको उचित लगे, या ऑप्शंस के हिसाब से भी हो सकता है, आपको ऑप्शंस भी मिले होंगे उस हिसाब से भी इसको एज ए सॉल्व किया जा सकता है। तो आप देखिएगा कि क्या क्या ऑप्शंस इसके लिए आपको मिले थे। क्लियर है? तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सी नदी बनाती है? तो ये ब्रह्मपुत्र नदी बनाती है, माजुली द्वीप इसका नाम है। माजुली ब्रह्मपुत्र नदी में स्थित विश्व का सबसे बड़ा पर्यायवासित नदी द्वीप है और यह भारत का पहला नदी जिला है, द्वीप जिला है, है ना, भारत का पहला द्वीप जिला है, द्वीप जिला है, जिसमें लगभग 1.6 लाख की जनसंख्या वाले लगभग एक गाँव हैं। और असम में स्थित ब्रह्मपुत्र नदी से में माजुली एक बड़ा नदी द्वीप है। माजुली जो है दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में सबसे ज्यादा धूम्रपान करने वाला शहर कौन सा है? तो ये कोलकाता आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या विज्ञान संस्थान और स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा किए गए एक सर्वेक्षण से पता चलता है कि कोलकाता में छप्पन दशमलव छह प्रतिशत लोग धूम्रपान करते हैं, जो देश में उच्चतम दर है। कोलकाता में बयासी प्रतिशत पुरुष और तेईस दशमलव पाँच प्रतिशत महिलाएं धूम्रपान करती हैं। बीड़ी पीने वालों की सबसे ज्यादा संख्या उत्तराखंड में देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में देश का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर किस शहर में स्थापित होगा? गाइज ये जो सीधा सीधा क्वेश्चन आया है ये मैं बता दूं, हमने Exam Town पर भारत में पहली बार, है ना, भारत में पहली बार या भारत और आ, देश में या विदेश में सभी में पहली बार जितनी भी चीजें हुई है सारी कवर करी है। तो ये पहला ही है, पहला वर्ड भारत में पहली बार वाली वीडियो से सीधा सीधा क्वेश्चन आए हैं। तो हमने इंडेक्स वाला भारत में पहली बार जितने भी टॉप लेवल के आपके नेशनल के करंट अफेयर है वो Exam Town पर चैनल पर आपको कवर करवा रखा है और बिल्कुल व्यापम के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप जरूर से जाकर चेकआउट करिएगा, एक बार प्लेलिस्ट देखिएगा, वहां पर आपको व्यवस्थित रूप से सारे वीडियोस मिल जाएंगे। हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिए ताकि आप जाकर आसानी से चेकआउट कर सकें। तो देश का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर जो स्थापित होगा ये बेंगलुरु में होगा। भारत का पहला three D printed post office है, एक महीने के भीतर बेंगलुरु में शुरू किया जाएगा, याद रखिएगा। और ये थ्री डी प्रिंटेड डाकघर के निर्माण से लागत, निर्माण लागत में एक पारंपरिक मॉडल पर खर्च की गई राशि का एक चौथाई तक कटौती करने की उम्मीद है। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने इस परियोजना को अपनी मंजूरी दे दी है और इसका निर्माण लायन लार्सन एंड टुब्रो द्वारा किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, 23 मार्च 2022 में कौन से दो राज्यों के बीच सीमा समझौता हुआ था? सही जवाब रहेगा असम और मेघालय के बीच में। मार्च 2022 में असम और मेघालय दो राज्यों के बीच में सीमा समझौता हुआ। असम और मेघालय ने 12 विवादित स्थानों में से 6 में अपने 5 दशक लंबे सीमा विवाद को हल करने पर सहमति व्यक्त की है और जिसने दोनों राज्यों के बीच अक्सर तनाव पैदा किया है। असम और मेघालय के मुख्यमंत्रियों ने क्रमशः, जैसे कि असम के हैं हिमंत बिस्वा शर्मा और मेघालय के कॉनराड संगमा, इन्होंने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की उपस्थिति में समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? विजय सांपला आपका करेक्ट आंसर रहेगा। रा, राष्ट्रपति ने श्री विजय सांपला को छठे राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया है। अगर हम बात करें उपाध्यक्ष कौन है तो अरुण हल्दर इसके उपाध्यक्ष हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के बारे में गलत बताइएगा। कथन वाला क्वेश्चन था, गलत आपसे पूछा था। क्लियर है? तो ऑप्शंस तो हमें नहीं मिल पाए, इसलिए आंसर बताना भी पॉसिबल नहीं है, बट डिटेल यहाँ पर आपको बता दें ताकि आपका आंसर आपको पता चल पाए। अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी भारतीय संसद का एक अधिनियम है जो अनुसूचित जाति जनजाति के खिलाफ भेदभाव, अत्याचारों और घृणा अपराधों को रोकने के लिए अधिनियमित किया गया है। अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी को लोकप्रिय रूप से एस टी एस सी अधिनियम, अत्याचार निवारण अधिनियम या केवल अत्याचार अधिनियम के रूप में भी जाना जाता है, या S T S C act भी इसको ऐसे बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, संविधान का कौन सा अनुच्छेद हर राज्य में उच्च न्यायालय की स्थापना के लिए कहता है? तो यह आर्टिकल कहता है 214 यानी 214 अनुच्छेद कहता है। संविधान के अनुच्छेद 214 के अनुसार प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय स्थापित किया गया है और राज्य के मुख्य न्यायाधीश भारत के मुख्य न्यायाधीश और राज्य के राज्यपाल के परामर्श से है ना राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। और अनुच्छेद 231 जो बताता है, यह बताता है कि दो या दो से अधिक राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों के लिए एक उच्च न्यायालय हो सकता है। दो या दो से अधिक राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों के लिए एक उच्च न्यायालय हो सकता है, यह आर्टिकल 231 यानी 231 कहता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, यूपीएससी यानी संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अपनी रिपोर्ट किसे देते हैं या किसे सौंपते हैं? तो राष्ट्रपति को सौंपते हैं, आपका करेक्ट आंसर रहेगा। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी भारत सरकार के तहत सभी समूह ए अधिकारियों की भर्ती के लिए भारत की प्रमुख केंद्रीय भर्ती एजेंसी है और यह केंद्र सरकार के सभी प्रतिष्ठानों के समूह ए के सभी पदों पर नियुक्तियों और परीक्षाओं के लिए जिम्मेदार है। तो यूपीएससी के सदस्यों और अध्यक्षों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति जी के द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन है, तबला और पखवाज है ना पखावज उपयोग में है ना, देखिए इसको थोड़ा सा करेक्शन करिएगा, तबला और पखावज कौन से का उपयोग कौन से नृत्य में होता है? तो तबला और पखावज का जो उपयोग होता है ये कथक नृत्य में होता है, कथक नृत्य में इसका उपयोग होता है। कथक उत्तर प्रदेश का लोकप्रिय शास्त्रीय नृत्य बेसिकली ये है और कथक शब्द का जो अर्थ है ये कथाकार होता है। कथक नृत्य कोमल किंतु तीक्ष्ण शारीरिक गतियों के माध्यम से वर्णन करने की कला है और इसके साथ पारंपरिक वाद्ययंत्र तबला पखावज होता है। तो यहाँ से आपको क्लियर रखना है, पखावज और तबला का यूज होता है कथक नृत्य में। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए यहाँ पर हमें जितने भी क्वेश्चंस थे सारे के सारे क्वेश्चंस मिल चुके हैं और दो क्वेश्चंस हमें नहीं मिल पाए हैं। क्लियर अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट करके बता दीजिएगा। बाकी पूरे के पूरे हमने क्वेश्चंस एज it is आपको बताने की कोशिश किए हैं। आइए साइंस की ओर आगे बढ़ते हैं। साइंस के अब हम फटाफट कवर करवा दें, उससे पहले बता दें हमारी जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की स्पेशल Test series है नए पैटर्न की। अगर आपने इनरोल नहीं किया है कर लीजिएगा, बेस्ट टाइम है, बेस्ट ऑफर है और नई Test series है, आप डेमो चेकआउट करिएगा, आपको पूरा पता चलेगा। कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये हमारी एमपीएसआई की स्पेशल Test series है, एमपी कांस्टेबल की स्पेशल Test series है। इन सभी पर काफी अच्छे स्पेशल ऑफर चल रहा है और बिल्कुल नए लेटेस्ट पैटर्न की Test series है दो हजार तेईस चौबीस की स्पेशल एग्जाम की। क्लियर है? तो आप एक बार जरूर से विजिट करिएगा, इन सभी पर काफी अच्छा स्पेशल ऑफर चल रहा है। तो ये ई बुक्स वगैरह हैं हमारी, तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इनके बारे में कंप्लीट डिटेल ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, साइंस की बात करते हैं। साइंस का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का एलोट्रॉपिक है, रूप है, तो ग्रेफाइट आपका करेक्ट आंसर रहेगा। मानव शरीर से आपका क्वेश्चन पूछा गया है, एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं मिल पाया है। अगला क्वेश्चन है, घी बनाने के लिए किस गैस का उपयोग किया जाता है? तो हाइड्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है। कार्बनिक पदार्थ क्या होते हैं? तो कार्बन के रासायनिक यौगिक को, को कार्बनिक पदार्थ कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, खाद्यान्न नमक उत्पादित करने वाले घटक का नाम क्या है? तो सोडियम क्लोराइड NaCl है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है, NaCl और वायुमंडल में सबसे ज्यादा गैस कौन सी होती है? तो नाइट्रोजन गैस पाई जाती है। और ये क्वेश्चन आपका रिपीट हुआ है, एक बार पहले भी पूछा जा चुका है, कल वाली शिफ्ट में पूछा गया था आई थिंक ये क्वेश्चन। आयरन सल्फेट से क्वेश्चन आपका पूछा गया। NaCl का फॉर्मूला आपसे पूछा है किसका होता है? तो ये होता है सोडियम क्लोराइड का। मोसेक गोल्ड का सूत्र आपसे पूछा गया। और सी फोर एच एट में कितने आइसो आइसोर आइसोमर्स होते हैं, मौजूद होते हैं, इनको बोला जाता है आइसोमर्स बेसिकली बोला जाता है। तो पांच ये आपका करेक्ट आंसर रहेगा। खाद्य श्रृंखला में परपोषी तो जानवर, आदमी, कीड़े आदि होते हैं। अगला क्वेश्चन है, NaClO किसका सूत्र है? तो ये सोडियम हाइपोक्लोराइड का सूत्र होता है। बड़े खाद्य पदार्थ को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो उसको पाचन बेसिकली बोला जाता है। लिफ्ट में एक न्यूमेरिकल था, इस तरह से क्वेश्चन था आपका, लिफ्ट से रिलेटेड एक आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा गया। विस्थापन अभिक्रिया से एक क्वेश्चन पूछा गया। समजात अंग से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपका पूछा गया। इसके अलावा गाइस माइकोबैक्टीरिया से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया आपका। क्लियर है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजन को किस तापमान पर नहीं रखना चाहिए? तो जीरो डिग्री सेल्सियस पर नहीं रखना चाहिए। ऐसा पौधो जो पौधा जो दूसरे पौधे पर आश्रित होता है उसको एपिफाइट्स बोला जाता है। हाइजीन शब्द ग्रीक के किस शब्द से लिया गया? तो हाइजीन या तकनीक शब्द से लिया गया। क्लियर है। तो ये साइंस के पूरे के पूरे बीसों के बीसों क्वेश्चन मिल चुके हैं जो कि पूरे हमने आपको बताए हैं। अब हम बात करते हैं हिंदी की। तो हिंदी में शुद्ध अशुद्ध वाक्य से क्वेश्चंस बने, समाज से क्वेश्चन पूछे गए आपके, उपसर्ग से क्वेश्चन बने, पर्यायवाची शब्द आपका डेली आ रहा है और आज भी क्वेश्चन इससे बने हैं। विलोम शब्द से क्वेश्चंस बने हैं आपके, वर्णमाला से क्वेश्चन पूछे गए हैं, वाक्य शुद्ध करने से क्वेश्चन बनाए, लोकोक्ति मुहावरे पूछे गए और अलंकार से भी क्वेश्चन आपके बने हैं। बात करें इंग्लिश में तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच से क्वेश्चन बना है, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन पूछा गया, ईरर से क्वेश्चन बना है, एक्टिव पैसिव वॉइस से क्वेश्चन आपका पूछा गया। इसके अलावा सिनोनियम से क्वेश्चंस बना है आपका, एंटोनियम से भी क्वेश्चंस पूछा गया है। पीक्यूआरएस वाले यानी कि पैराजम्बल वाले जो क्वेश्चंस है क्रम से जमाने वाले वो क्वेश्चंस बने हैं आपसे, सात से आठ क्वेश्चंस डेली पूछे जा रहे हैं। वोकेब से भी आपके क्वेश्चंस बने हैं। मैथ्स में चाल दूरी से क्वेश्चन बन रहे हैं, अनुपात समानुपात से और बोडमास वाला जो रोल है उससे भी क्वेश्चंस बन रहे हैं आपके। एसआईसीआई से दो क्वेश्चंस आए हैं, आयु से क्वेश्चंस बनाए, सरलीकरण से क्वेश्चंस बनाए आपका, क्षेत्रमिति से, समय कार्य से दो से तीन क्वेश्चंस पूछे गए, लाभानी से क्वेश्चंस बने, प्रतिशत से क्वेश्चंस बने, समांतर चतुर्भुज से आपका क्वेश्चन पूछा गया है। इसके अलावा मिश्रण से क्वेश्चन बना है गाइस, मिश्रण आप स्पेशली याद रखिएगा। संख्या पद्धति नंबर सिस्टम से क्वेश्चंस बनाए और आज आपका एलसीएम और एचसीएफ वाला जो टॉपिक है ये भी देखने को मिला है, तो एक आध क्वेश्चन इससे आपका पूछा गया है। तो ये सारी चीजें हमने आपको बताई है पूरी डिटेल के साथ में कि कहाँ कहाँ से किस तरह से क्वेश्चंस बन रहे हैं। अब जो लोग कमेंट करके पूछते हैं ना कि कहाँ से पढ़े क्या पढ़े, तो आप लोग इन्हीं टॉपिक को आप अच्छे से कवर कर दीजिएगा, हिंदी इंग्लिश और मैथ्स में। बाकी साइंस में भी आपको पता चल चुका है, और हिंदी जीके में आपको पूरा बता ही चुके हैं कहाँ कहाँ से क्वेश्चन सबसे ज्यादा बन रहे हैं। तो इन्हीं टॉपिक को आप पढ़ के रखिएगा और दूसरे टॉपिक को पढ़ने के बजाय इनका आप पहले ज़्यादा रिवीजन करें, क्योंकि क्वेश्चंस यहीं से बन रहे हैं और इन्हीं टॉपिक से आगे भी क्वेश्चंस आपके बनेंगे।
क्लियर है? ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम को एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। यह हमारी जेल पर फॉरेस्ट गार्ड की बिल्कुल नए लेटेस्ट पैटर्न की Test series है, आप एक बार जरूर से विजिट करिएगा। एमपीएसआई कांस्टेबल की Test series भी अवेलेबल है, इनके भी डेमो चेकआउट कर सकते हैं। क्लियर है? तो इस वीडियो की पीडीएफ टेलीग्राम पर एप्लीकेशन पर आपको मिल जाएगी। ये थ्री स्टेप है, अगर इनको फॉलो कर लेते हैं तो आप बार बार मैसेज करने से भी बच सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आप एप्लीकेशन पर जाइए, डाउनलोड करिएगा एप्लीकेशन को, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। ये प्ले स्टोर पर ROYAL Study सर्च करेंगे आपको मिल जाएगी एप्लीकेशन। तो ये एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद में आप फॉर्म पर जाएंगे तो वहाँ पर स्टडी मटेरियल का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करने के बाद में आपको वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी। क्लियर है? तो इस तरह से पीडीएफ डाउनलोड आप कर सकते हैं। क्लियर है? तो I think ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।